नमस्कार साथियों, प्रदेश का एक युवा होने के नाते हमारे युवा साथियों की जो दुख तकलीफ है उसको जानने का, समझने का हम पूरा प्रयास कर रहे हैं और उसका निपटारा करने के लिए भी समय समय पर आपकी आवाज को मुख्यमंत्री जी के समक्ष और सरकार के समक्ष उठा रहे हैं। अभी जो हमारे युवाओं का खास करके जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस का मसला है, जो पहले सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड द्वारा करवाया जा रहा था और अब उसको पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा करवाया जा रहा है, उसमें से कुछ डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट्स का भी मसला है। इस मसले को हमने सरकार के समक्ष पूरी मजबूती से उठाया है, बट we must understand कि ये सारा जो प्रोसेस जिसमें प्रॉब्लम्स आई है, ये पूर्व सरकार द्वारा, भाजपा सरकार द्वारा जो रिक्रूटमेंट में धांधलियाँ हो रही थी उसकी वजह से आई है। मुख्यमंत्री श्री सुक्खू जी ने इसको, इसका पर्दाफाश करने के लिए एक नए प्रोसेस से इसको शुरू किया है। उसमें विजिलेंस द्वारा इंक्वायरी करवाई जा रही है and we must understand that we don't live in a banana republic. The rule of law has to be there और पूरा प्रोसेस जो है उसको फॉलो करने की आवश्यकता है। मगर मुख्यमंत्री जी ने ये आदेश इसमें दिए हैं कि जो कोड्स भर्तियों की जिसमें कोई भी धांधलियाँ नहीं पाई जाती है उनको जल्द से जल्द जो है वो डिक्लेयर किया जाए। इसके ऊपर पब्लिक सर्विस कमीशन भी कार्य कर रहे हैं और पुलिस डिपार्टमेंट भी इसके ऊपर जो है वो कार्य कर रहा है और हमें विश्वास है कि बहुत जल्द ये प्रोसेस पूरा हो जाएगा। I understand because of the delay that has happened काफी युवा जो है आजकल परेशान है, मगर मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हम एक युवा प्रतिनिधि होने के नाते पूरी मजबूती के साथ आपके साथ खड़े हैं। आपकी आवाज को लगातार सरकार के समक्ष, मुख्यमंत्री जी के समक्ष और जो जितने भी अधिकारी इससे कंसर्न है उससे इसके बारे में सकारात्मक चर्चा कर रहे हैं और जल्द जो रिक्रूटमेंट पुलिस के दायरे में, विजिलेंस के दायरे में नहीं आती है, उनको जल्द डिक्लेयर करना, उनकी रिक्रूटमेंट्स को शुरू कर दिया जाएगा। इसका हम आपको पूरा विश्वास दिलाना चाहते हैं और हमारे मुख्यमंत्री जी इस पे पूरा कार्य कर रहे हैं और युवाओं की आवाज को पूरी मजबूती से उठाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। जय हिंद, जय हिमाचल।